नमश्कार, स्वास्तीकार इसराइस स्रेब्न, मैं संतोष मीना आई आजके मारकेट सेट अप को सम jت है सबसे पहले global market की बात करें तो US और इरान के tension के चलते US market कमज़री के साथ बंद हुए Asian market भी negative node पर trade करें क्योंकि इरान ने US base पर missile launch की है लेकिन नीचलेश तरोज से एक अच्छी recovery देखने को मिली है शुरूआती panic के बाद और crude oil भी शुरूआती तेजी के बाद cool off हुआ उपरीश तरोज से SGX Nifty 103 पॉइंट का downtick दिखा रहा है डेटा की बात करें तो कल FIS ने 682 करोड की selling की cash market में वही दियाइस में 311 करोड की बाइंग की तो नेट नेट 371 करोड की इंस्ट्टिशनल सेलिंग थी अफेंटो के डेटा की बात करें तो FIS का डेटा मिक्स था इंडेक्स फूट्र में 5000 कांटेकों णोंनों same old shipping दो क्रोड की एंडेक्सуск और 13 kisonsa कॉस् diy डेट की इंडेक्स की बात करें तो केमिकल स्टॉक्स में कल जाती जाती डेए स्ट्रेंट को मिली धिया है और यह श्रेंट साहत कंट्यूनुन Cand nearby रहेगी मारकेट में. सिमेंट इस्टॉक्स अच्छा कर सकते हैं क्योंकि मॉर्गन इस्टैली इस सेक्टर को लेकर पॉजिटिव आटलुक दिया है. एकनिकल आटलुक की बात करें तो मारकेट में वेरी हाइइ वालेटिलिटी है क्योंकि geopolitical tension को लेकर uncertainty बनी हुई है SGX Nifty एक gap down opening सजेस्ट कर रहा है Technically 1195 जो पुराना low है वो एक strong support और immediate support का काम करेगा जहांसे हम recovery expect कर सकते हैं इसके नीचे 11920 से 11840 का area दुसरा support zone रहेगा उपर की side 20 day moving outlet जो 12140 पर है immediate resistance का काम करेगा अगर इसके उपर निप्टी निकलता है तो एक short covering rally expect कर सकते हैं बैंक निप्टी की बात करें तो बैंक निप्टी ज्यादा vulnerable होता है geopolitical tension को लेकर 3121,000 से 31,000 का area immediate support zone है कोई किसी भी प्रकार की recovery के लिए इसके नीचे 3600 से 3350 अगले support level रहेंगे उपर की set 32,000 एक strong hurdle है अगर कोई recovery आती है तो यह था आज का market setup आप धन्यवाद आपका दिन शुबर है